Hello everyone, welcome to study I Q. और study iq के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Bihar Public Service Commission के general studies MCQ for BPSC और Bihar Public Service Commission set number 20। और इस वीडियो को लेके आ रहा हूँ मैं, मेरा नाम है dr vipan goyal। तो बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं, आप मुझे डिफरेंट सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो कर सकते हैं। जितनी भी क्लासेस होती हैं यूट्यूब के ऊपर, पेड कोर्सेज़ की जानकारी वो हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर यहाँ पर आपको शेयर की जाती हैं dr vipan goyal के नाम से। बाकी आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक वगैरह के ऊपर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, the one is a 10,000 M C Q course and second one is a G S course. 10,000 M C Q course के अंदर हमने चैप्टर वाइज टॉपिक वाइज जो हैं एम सी क्यू डिस्कस किए हैं यहाँ पे डिटेल में। यहाँ पे चैप्टर वाइज टॉपिक वाइज तो हैं ही हैं, प्लस यहाँ पे आपके डिफरेंट एग्जाम को फोकस करके SSC, railway, defence exam, state PCS, UPSC के लिए भी यहाँ पे एमसीक्यू डिस्कस किए गए हैं, वो आप पढ़ें। विपन 15 कूपन कोड आपको इस कोर्स के अंदर यूज़ करना है, आपको डिस्काउंट मिलेगा 16 जून तक। और जीएस कोर्स जो है ये हमारा पूरा का पूरा थियरी कोर्स है और इसके अंदर वीआईपी 500 कूपन कोड आपको लगाना है। अब आप इन कोर्सेज़ को परचेज़ कहाँ से कर सकते हो? दो जगह से, study iq app के ऊपर <clears throat> और study I Q dot com के ऊपर, यानी कि हमारी वेबसाइट से। जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा यहाँ पे होम पेज, यहाँ पे दिखेगा आपको बेस्ट सेलिंग कोर्सेज और यहाँ पे दिखेगा व्यू ऑल का बटन। इस व्यू ऑल के बटन को दबाएं। जैसे आप दबाएंगे 10,000 एम सी कोर्स आपको तीसरे नंबर पे दिखेगा, जीएस कोर्स आपको नजर आ जाएगा चौथे नंबर के ऊपर। सो जो भी आपको कोर्सेज अच्छे लगते हैं आप परचेज करें, प्रिपरेशन को आगे बढ़ाएं। Start with the first question. Taj Mahal is said to be suffering from the marble cancer. What is the marble cancer? मतलब ताजमहल जो है मार्बल का बना हुआ है, ठीक है, वाइट मार्बल। अब इसके ऊपर कैंसर का मतलब ये है क्योंकि ताजमहल के ऊपर जब एसिड रेन आती है तो उसको डिटीरियोरेट, डिटीरियोरेट करती है ताजमहल को। तो एसिड रेन जो बनती है वो आपका sulphuric acid plus nitric acid के कारण बन सकती है, या फिर पेपर में आपको ऑप्शन आ, सक, आ सकता है sulphur dioxide plus nitrogen dioxide. तो इन चीज़ों को हम एसिड रेन कहते हैं। तो that means acid rain क्या करती है, क्रोड कर देती है मार्बल को। तो आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। हम कहते हैं कि पहली बारिश में नहाना नहीं चाहिए क्योंकि ये आपके पार्टिकल्स देखने को आपको मिलते हैं और ये आपके कंपोनेंट्स देखने को मिलते हैं, और इसी कारण पहली बारिश का जो पानी होता है बॉटल में स्टोर करके जो है काफ़ी लोग इन्वर्टर्स वगैरह में भी यूज़ कर देते हैं। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। ताजमहल किसने बनवाया था? शाहजहाँ ने बनवाया था आगरा के अंदर। किसके याद में? मुमताज़ महल, जो इनकी वाइफ हैं, जिनका ओरिजिनल नेम क्या है? अर्जुमंद बानो बेगम। अर्जुमंद बानो बेगम जो है इनका ओरिजिनल नेम है। तो ये याद रखना। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? बी ऑप्शन बनेगा। यहाँ पे देखो वही चीज़ <clears throat> देखिए, सल्फर जो है sulphuric acid plus nitric acid देखने को मिलेगा, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और प्लस नाइट्रोजन सल्फर डाइऑक्साइड। तो ये आपके कंपोनेंट्स देखने को मिल जाते हैं। इनमें से किस राजा को जिंदा पीर के नाम से हम जानते हैं? जिंदा पीर, जिंदा पीर कहते हैं किसको? That is the Aurangzeb को। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, correct answer D option. Aurangzeb को हम जिंदा पीर भी कहते हैं और इनको जो है टाइटल जो है आपका जो है आलमगीर का टाइटल भी है, इन्होंने खुद लिया था। आलमगीर का टाइटल इन्होंने तब लिया था जब ये दिल्ली एंटर करे थे अपने भाइयों को हरा के। बैटल ऑफ धर्मत धर्मत बैटल ऑफ समूगढ़ 1658 के अंदर दोनों लड़ाइयाँ हुई थी। जैसी हराया तो इन्होंने अपने अपने आप को जो टाइटल दिया आलमगीर, जिसे हम कहते हैं कॉन्करर ऑफ the world कहा जाता है।
सबसे ज़्यादा हिंदू मुनसबदार इनके टाइम पे काम करते थे, औरंगज़ेब के टाइम पे सबसे ज़्यादा काम करते थे और, और इन्होंने जजिया टैक्स को दोबारा से लगाया था। जहांगीर की बात करें तो पेंटर किंग कहते हैं। जहांगीर पेंटर किंग है, लाहौर में ही ज़्यादा टाइम व्यतीत करते हैं। इन्होंने लाहौर में जो है मोती मस्जिद बनाई थी और औरंगज़ेब ने दिल्ली के अंदर मोती मस्जिद बनाई थी। शाहजहाँ ने मोती मस्जिद बनाई थी कहाँ पे? That is in the Agra. Shahjahan के टाइम को हम बोलते हैं the golden age of Mughal architecture word use किया जाता है। और इनके टाइम पे फ्रेंच पर्सन थे, बर, बर्नियर और टवर्नियर नाम के दो व्यक्ति थे जो हमारे इंडिया में आए थे शाहजहाँ के टाइम पे। अकबर की बात करें तो अकबर जो है एक इलिटरेट किंग है और 10 साल की एज में जो है सॉरी सॉरी सिक्सटीन हंड्रेड में सिक्सटीन हंड्रेड में सोलह सौ ईस्वी के अंदर मैं बात करता हूँ, जब इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी हमारे देश में आई थी तब अकबर का रूल चल रहा था, सॉरी हाँ अकबर का रूल चल रहा था। अकबर का जो टॉम है वो कहाँ पे है? सिकंदरा नियर आगरा, सिकंदरा नियर आगरा के अंदर टॉम देखने को आपको मिलता है। तो आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा correct answer, Aurangzeb is the right one. In dash a government the final decision making power must rest with those elected by the people. मतलब लोगों द्वारा जो चुने गए लोग हैं उनके पास फाइनल डिसीजन पावर होती है, जिसे हम क्या कहते हैं? डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट। क्योंकि डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट का मतलब क्या होता है? Government by the people, for the people, to the people. Clear. और डेमोक्रेसी वर्ड यूज़ किसने किया था? ये यूज़ किया था word government to the people, by the people, for the people, Abraham Lincoln ji ने, जो आपके यूएस के प्रेसिडेंट रहे हैं। और यहाँ पे है अथॉरिटेरियन गवर्नमेंट। अथॉरिटेरियन गवर्नमेंट का मतलब क्या होता है कि जहाँ पे आपकी स्ट्रॉन्ग सेंट्रल पावर देखने को आपको मिल जाती है, स्ट्रॉन्ग सेंट्रल पावर यहाँ पे देखने को आपको मिल जाती है। This is very important. और ऑटोक्रेटिक गवर्नमेंट का मतलब क्या होता है? जहाँ पे आपकी पावर जो होती है एक व्यक्ति के हाथ में होती है, यहाँ पे कोई लीगल रिस्ट्रेंट नहीं होता, चाहे ना ही बाहर ना ही पॉपुले पॉपुलेशन का। मोनार्की की बात करते हैं, जहाँ पे आपके जो किंग है, क्वीन है, वो रूल कर रहे हैं, क्लियर, वो रूल करते हैं, दैट इज कॉल्ड मोनार्की। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। डेमोक्रेसी के अंदर पावर लोगों के अंदर होती है, लोगों के पास होती है, जैसे हमारे देश में है। एज लिमिट बताइए विधान परिषद का इलेक्शन लड़ने के लिए। विधान परिषद को हम कहते हैं स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल। क्लियर, मैं सारे आपको बता देता हूँ। विधानसभा स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के लिए 25 साल एज चाहिए होती है और उसके बाद जो है आपकी जो है विधान परिषद, राज्यसभा और विधान परिषद को स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल भी कहते हैं, इसके लिए 30 चाहिए होती है। विधानसभा और लोकसभा के लिए 25 चाहिए होती है। राष्ट्रपति का इलेक्शन लड़ना है, गवर्नर का इलेक्शन लड़ना है, वाइस प्रेसिडेंट, तो ये आपकी 35 एज आपको चाहिए होती है। क्लियर। 21 साल आपको पंचायत और म्यूनसिपैलिटी का इलेक्शन लड़ने के लिए, 18 साल एज आपको वोटिंग के लिए चाहिए होती है, जो आपका आर्टिकल 326 देखने को आपको मिलता है, that is 326 universal adult franchise जिसे हम कहते हैं, जिसमें कोई भी पर्सन 18 और 18 प्लस है वोट करता है। सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट 1988 में जो है ये हुई थी, 89 में इंप्लीमेंट देखने को आपको मिली थी। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? 30 is the correct answer, 30 age is the right one.
The most extensive use of the molasses after the fermentation is to produce. Molasses का इस्तेमाल किया जाता है फर्मेंटेशन में। फर्मेंटेशन का मतलब क्या होता है? In the absence of oxygen हम क्या करते हैं, ग्लूकोज से जो है शराब बनाई जाती है in the absence of oxygen, और इसमें जो एंजाइम यूज़ होता है वो यूज़ होता है आपका जाइमेज, जाइमेज एंजाइम, और ये बनती कौन सी है? इथेनॉल शराब बनती है, that is C option, ethyl alcohol. Clear. और इसको हम और क्या कहते हैं, C two H five O H, ये बनाई जाती है। एक होता है एंजाइम इन्वर्टेज, इन्वर्टेज एंजाइम होता है। इन्वर्टेज एंजाइम क्या करता है, जो सुक्रोज होता है, सुक्रोज, ये सुक्रोज को तोड़ देता है ग्लूकोज में प्लस फ्रक्टोज में तोड़ देता है। सुक्रोज वो होती है जो हम घरों में यूज़ करते हैं, केन शुगर भी इसको कहते हैं। और ग्लूकोज जो होता है instant source of energy, fructose is the fruit sugar, सबसे मीठी शुगर देखने को आपको मिलती है फ्रक्टोज। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, C is the correct answer, ethanol. ये आपको प्रॉपर देखने को मिलता है। How is the president of India elected? आपके राष्ट्रपति कैसे चुने जाते हैं? इलेक्टेड मेंबर वोट करते हैं इनके अंदर। इलेक्टेड मेंबर किसके? लोकसभा के। इलेक्टेड मेंबर राज्यसभा के। Elected member state legislative assembly यानी कि विधानसभा के लोग पार्टिसिपेट करते हैं। विधान परिषद बिल्कुल पार्टिसिपेट नहीं करती, ना ही नॉमिनेटेड मेंबर पार्टिसिपेट करते हैं। तो ये होती है, इनमें से कौन सा मेथड होता है आपका? By the single transferable vote. Answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा, क्योंकि प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन होती है आपके देश में राष्ट्रपति को इलेक्शन करने के लिए। लाइक फॉर एग्जाम्पल चार कैंडिडेट हैं, ठीक है, और सौ वोट हैं, हंड्रेड वोट्स हैं और चार कैंडिडेट हैं। सपोज करो कि पहले को तीस मिल गई, दूसरे को बीस मिल गई और इसको पंद्रह, कितने हो गए? पचास जो है आपका पैंसठ, और पैंसठ के बाद आएगी थर्टी फाइव, ठीक है, तो ऐसे मिल गई, चौथे को पैंतीस मिल गई। तो इसमें क्लियरिटी क्लियर कोई भी नहीं जीता, जिसके पास फिफ्टी परसेंट प्लस वन होंगे तो वो जीतेगा। अब इनमें से कम किसके हैं, तो इसके पास, इसके पास कम है तीन वाले पे। एक्चुअली जब भी सौ सौ लोग चुनते हैं ना, तो इनके पास दो वोटें होती हैं। इनमें क्या होता है, फर्स्ट प्रेफरेंस और सेकंड प्रेफरेंस। फर्स्ट प्रेफरेंस में तीसरे को पंद्रह मिले थे तो ये हार गया, मतलब इसको निकाल दिया जाएगा। क्लियर। ये जो पंद्रह लोगों ने इनकी सेकंड प्रेफरेंस चुनी थी उनको देखा जाएगा। सपोज करो कि वो सेकंड प्रेफरेंस जो है वो किसकी है, वो सेकंड नंबर वाले की है, तो इसका मतलब पंद्रह की पंद्रह वोट इसको गई, तीस, तीस, पैंतीस और पैंतीस। क्लियर, ऐसे हो गया। तो फिर क्या होगा, ये निकलेगा, इसकी तीस वाले वोटों की सेकंड प्रेफरेंस देखी जाएगी, तो उसके बाद जो भी है इनमें से जीतेगा उसको कर लिया जाएगा। तो इससे आपका सिंगल ट्रांसफरेबल वोट इसको हम कहते हैं। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। ये देखिए जी जो मैंने आपको बताया है, ठीक है, same to same. In which state the Kanger valley, Kanger Ghati national park आपको कहाँ पे देखने को आपको मिलता है? कांगेर घाटी देखने को मिलता है छत्तीसगढ़ में। आंसर इसमें क्या बनेगा, डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर, कांगेर घाटी। और यहाँ पे आपका इंद्रावती नेशनल पार्क भी आपको देखने को मिलता है। गुरु घासी, गुरु घासीदास, गुरु घासीदास जिसे आप संजय नेशनल पार्क भी आप कहते हैं। हिमाचल प्रदेश की अगर हम बात करें, Pin valley national park, Simbalbara, Indra Kila, Kheer Ganga और ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क आपको देखने को मिलता है। बिहार के अंदर वाल्मीकि नेशनल पार्क है और उत्तर प्रदेश के अंदर दुधवा, दुधवा नेशनल पार्क आपको देखने को मिलता है। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। So here is the Chhattisgarh. Clear, Chhattisgarh के अंदर जो है आपका uh, कांगेर वैली जो है आपको देखने को मिलता है। देखो संजय दुबरी, ये तो आपका क्लियर, तो ये आपको पता होना चाहिए। So this is very important. Clear, Kanger Ghati. BRICS New Development Bank is headquartered at, देखिए जी ब्रिक्स के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? Brazil, Russia, India, China, South Africa. Actually BRICS word जो नाम आया था ये गोल्डमैन सैक ने दिया था, गोल्डमैन सैक ने। क्लियर, गोल्डमैन सैक ने दिया था और उसके चीफ इकोनॉमिस्ट थे that is Jim O'Neill. उन्होंने एक वर्ड यूज़ किया था that is brick, क्योंकि चार उस टाइम पे थे 2001 में। फिर एस साउथ अफ्रीका जुड़ा 2010 में, फिर इसका नाम क्या पड़ गया? ब्रिक्स पड़ गया। अब ब्रिक्स क्या कर रहा है? ब्रिक्स पांच इकोनॉमीज़ हैं, लीडिंग इकोनॉमीज़ हैं आपके, और ब्रिक्स के जो हेडक्वार्टर हैं ये कहाँ पे हैं? शंघाई के अंदर हेडक्वार्टर हैं। ये आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। BRICS and New Development Bank बना था फोर्टा जिला जो है आपका फोर्टा जिला जो है आपकी डेक्लेरेशन हुई थी 2014 में, उसके बाद ये आपको देखने को आपको मिला। So this is very important part. Clear, Shanghai is the headquarter. और रीजनल हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? रीजनल हेडक्वार्टर जोहान्सबर्ग के अंदर देखने को आपको मिल जाते हैं। एक्चुअली ब्रिक्स जो वर्ड हुआ था स्टार्ट हुआ था, पांचवी आपकी ब्रिक्स की मीटिंग थी डरबन साउथ अफ्रीका के अंदर, तो वहाँ पे जो है एग्री कर गए थे हम ब्रिक्स को बनाएंगे। और फिर उसके बाद 2014 की फोर्टा जिला कॉन्फ्रेंस के अंदर जो है इन्होंने बोला और ब्रिक्स आपका बन गया। Shanghai is the correct answer. Comment section में लिख के बताइए एनडीबी के अभी एट प्रेजेंट प्रेसिडेंट कौन है, एट प्रेजेंट प्रेसिडेंट कौन है, कमेंट सेक्शन में लिख के आप बताइए। Which organisation measure GDP in India? Gross domestic product मतलब क्या होता है? Total value of the all the goods and goods and services produced in a country within the within the country within the country in a year. Total value जो है आपकी गुड्स और सर्विसेज की एक साल में जो प्रोड्यूस होती है उसे हम जीडीपी कहते हैं। जीडीपी कैलकुलेट कौन करता है? सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन जो है इसको कंट्रोल करते हैं। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। नीति आयोग पॉवर्टी देखता है, think tank of the country है, national institution for transforming India. RBI क्या करता है? मॉनेटरी पॉलिसी को संभालता है। आरबीआई क्या करता है? आपकी मॉनेटरी पॉलिसी जो होती है वो उसको संभालता है आरबीआई, मॉनेटरी पॉलिसी, क्योंकि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो है आरबीआई के अंतर्गत आती है, जो मॉनेटरी पॉलिसी बनाती है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? D option, CSO is the correct answer, central statistical organisation. How does a unicellular organism reproduce? Uni मतलब सिंगल, सेलुलर मतलब एक सेल। एक सेल कैसे रिप्रोड्यूस कर जाता है? सिंगल सेल रिप्रोड्यूस होता है सेल डिवीजन से। एक सेल डिवाइड करता है, दो बनते हैं, दो बनते हैं तो चार बनते हैं, इस तरीके से टूटते हैं और इसको हम क्या कह देते हैं? माइटोसिस की क्रिया कह देते हैं। माइटोसिस इसको हम कह देते हैं। और अगर मैं बात करता हूँ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के टाइम पे, तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के टाइम पे आपको देखने को मिलती है मियोसिस। मियोसिस जो होती है ये रिडक्शन डिवीजन देखने को आपको मिलती है, रिडक्शनल। क्लियर, टू एन से जो है आपके एन नंबर आते हैं, तो that is called sexual reproduction meiosis. Clear, binary fission की अगर मैं बात करता हूँ, बाइनरी फिजन की, बाइनरी फिजन में क्या होता है कि जो सिंगल सेल होता है वो आपका रिप्रोड्यूस कर देता है, रेप्लिकेट करके, बैक्टीरिया वगैरह जैसे होते हैं उसमें रेप्लिकेशन वगैरह देखने को मिलती है, that is in the binary fission. Very very important part. Clear, answer इसमें ए ऑप्शन बनेगा correct answer, cell division.
Average, average heart beat rate per minute in a normal person is. देखिए एक मिनट में कितना हार्ट बीट करता है हमारा, बहत्तर बार करता है, तो एक सेकंड में कितना करेगा, जाने के, अ, स-, जो है साठ बाई बहत्तर, ठीक है, साठ बाई बहत्तर, बारह पाँच साठ, बारह छिक बहत्तर, क्लियर। तो इसको पॉइंट एट सेकंड आ जाएगा आपका। मतलब एक आठ को हार्ट बीट करनी है तो कितने टाइम में होगा, पॉइंट एट सेकंड में होगा, और आपको बहत्तर हार्ट बीट करनी है तो कितने टाइम में होगा, सिक्स मिनट, सिक्सटी मिनट यानी कि वन मिनट में होगा, सिक्सटी सेकंड में, सॉरी, क्लियर, ये ध्यान रखिए। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, सी ऑप्शन बनेगा। हार्ट बीट होता क्या है, हार्ट बीट होता है जब आपके जो, जो आपके जो होते हैं ऑरिकल एंड वेंट्रिकल जो होते हैं क्लोज एंड ओपन होते हैं। क्लोज ओपन में साउंड आती है आपकी लब और डब, ये दो साउंड्स होती हैं, ये आपकी साउंड्स आती हैं लब और डब हार्ट बीट करते टाइम पे। और हार्ट बीट स्टार्ट कहाँ से होती है, राइट ऑरिकल से, और उस पॉइंट को हम क्या कह देते हैं, that is S A node, उसको हम कह देते हैं साइनो ऑरिकुलर नोड, उसको हम कहते हैं साइनो ऑरिकुलर नोड, ये आपको पता होना चाहिए, साइनो ऑरिकल नोड, क्लियर। और इसको हम और क्या कह देते हैं, एस ए नोड को हम और क्या कह देते हैं, पेस मेकर भी कह देते हैं, पेस मेकर भी कह देते हैं। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। लाइट ईयर जो होता है ये किसका यूनिट होता है, लाइट ईयर यूनिट होता है आपका डिस्टेंस का। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, distance is the correct answer. जो एक साल में लाइट कितना ट्रेवल करती है उसको हम लाइट ईयर कहते हैं, nine point four six into ten raised to power fifteen metre होता है, या फिर आप nine point four six into ten raised to power twelve kilometre हम इसको कह देते हैं। So this is the distance और light year, clear, very very important. और स्पीड ऑफ लाइट कितनी होती है, three into ten raised to power eight metre per second, या फिर three into ten raised to power five kilometre per second इसको हम कह देते हैं। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। So this is the light year, very very important. How many players are considered in each team of basketball? Basketball के अंदर कितने लोग होते हैं एक साइड के ऊपर? पांच लोग होते हैं। आंसर इसमें बी ऑप्शन, डी ऑप्शन बनेगा, पांच इज द करेक्ट आंसर। ये कुछ खिलाड़ियों के जो है प्लेयर्स के नाम हैं, मतलब I mean to say players और नंबर ऑफ प्लेयर्स और स्पोर्ट्स के नाम हैं, देख लीजिए, ठीक है। इसको स्क्रीनशॉट लेना, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। बास्केटबॉल पूछा था तो पांच is the correct answer, clear. Dash is issued when the court find the particular office holder is not doing legal duty and there is infringing on the right of an individual. मतलब क्या होगा, अपने फंडामेंटल राइट के लिए आपके फंडामेंटल राइट छीने जा रहे हैं और कोई पर्सन आपकी लीगल ड्यूटी फॉलो नहीं करता, और इस चीज़ के लिए हम रिट डालते हैं, दैट इज कॉल्ड मैंडामस, हम वर्ड यूज़ करते हैं मैंडामस। ध्यान रखिए राष्ट्रपति और गवर्नर के लिए ये चीज़ें लागू नहीं होती, उनकी मर्जी होती है ये, उसके ऊपर हम रिट इशू नहीं कर सकते, और ये सिर्फ और सिर्फ पब्लिक गवर्नमेंट ऑफिस के लिए देखने को आपको मिलता है। हेबियस कॉर्पस का मतलब होता, होता है टू हैव ए बॉडी। अगर आपको कोई पर्सन जो है ज़बरदस्ती डिटेन कर ले तो आपके पास बॉडी है, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट, आप सीधा जा सकते हैं अपने फंडामेंटल राइट को बचाने के लिए। प्रोहिबिशन का मतलब क्या होता है कि कोई केस आया हुआ है आपके हाई कोर्ट के ऊपर, हायर कोर्ट के ऊपर, तो हायर कोर्ट क्या करती है, लोअर कोर्ट को कह देती है कि आप ये चीज़ नहीं करेंगे। लो हायर कोर्ट लोअर कोर्ट को कह देती है कि आप चीज़ नहीं करेंगे, आप अपना फैसला नहीं देंगे, क्लियर, कि फैसला हम देंगे। और, और उसके बाद जो है, जो है एक होता है दैट इज़ सेरिशरी, सेरिटोरी और सेरिशरी वर्ड यूज़ करते हैं। इसमें क्या होता है कि हाई हायर कोर्ट ने जो है, सॉरी लोअर कोर्ट ने जो है आपका फैसला सुना दिया है और हायर कोर्ट क्या कर दिया, उस फैसले को कैंसिल कर देती है, दैट इज़ कॉल्ड सेरिशरी, जिसमें आप ऑर्डर्स लोअर कोर्ट के कैंसिल कर देते हो। क्यू वारंटो का मतलब होता है what is your authority, what is your authority, clear, ये ध्यान रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। व्हाट इज़ योर अथॉरिटी, आप किस अथॉरिटी के आधार पे आप किसी भी गवर्नमेंट ऑफिस में बैठे हैं, पूछा जा सकता है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर, परमादेश mandamus. Dash is a series of super computer designed and assembled assembled by the Centre for Development of Advance Computing C DAC, जो पुणे के अंदर आता है। तो इसमें कौन सी सीरीज़ कंप्यूटर की चल रही है हमारी सुपर कंप्यूटर की, तो वो है आपका सुपर uh, कंप्यूटर की जो सीरीज़ है वो है परम। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा correct answer, Param is the right one, clear. पहला परम जो है 1991 में इस्टेब्लिश किया गया था। This is very very important. और आपका नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन जो आपका चल रहा है ये कब आया था, 2015 में आया था, जिसमें इन्होंने बोला था कि सात साल का एक मिशन है कि जिसमें हम 4500 करोड़ रुपया जो है खर्च करेंगे सुपर कंप्यूटिंग के अंदर, आर एन डी वर्क के अंदर, हाई स्पीड नेटवर्किंग के अंदर, क्लियर। और इस प्रोग्राम को इंप्लीमेंट कौन करता है, department of science and technology and department of electronics and information technology इसको जो है लगवा रही है। तो आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा correct answer, A option Param is the correct answer, Param. What type of force act on a car moving around a curve. देखिए जब भी कर्व लेता है कोई भी चीज़ तो आपके हमेशा सेंटर में फोर्स लगती है और वो लगती है कौन सी, आपकी सेंट्रीपिटल फोर्स लगती है। और जो आपकी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होती है, सेंट्रीफ्यूगल होती है, जैसे आपकी मशीन होती है, घर में आप काम करते हैं, मक्खन वगैरह निकालते हैं, तो वो आपकी वो कॉर्नर्स के ऊपर लगती है, that is called centrifugal. Centre पे हमेशा सेंट्रीपिटल फोर्स लगेगी। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा correct answer, centripetal force is the right one. Indus economy के अंदर जो है स्ट्रेंथ किस चीज़ की थी, इंडस इकोनॉमी में सबसे ज़्यादा जो लोग थे वो एग्रीकल्चर को फॉलो करते थे। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। लेन देन बहुत चलता था और इसमें जो मेन फसलें होती थी वीट और आपकी बार्ली, जो मेन आपकी जो है फसलें उगाते थे, और बाकी जो है ये सब चीज़ें होती थी, एनिमल्स, रिवर्स, फिश वगैरह निकालते थे। और ट्रेडिंग किस चीज़ की करते थे, पोट्री की, क्लियर, डेकोरेटिव आइटम्स की वगैरह वगैरह, क्लियर। और स्टोन सील जो हैं आपके यूज़ किए जाते थे ट्रेड के अंदर, जो मेसोपोटामिया के अंदर भी हमें मिली हैं। और मेसोपोटामिया वाले जो लोग हैं वो इंडस वैली लोगों को क्या कहते थे, मेलुहा कह के बुलाते थे, और हम मेसोपोटामिया को बोलते थे सुमेरियंस बोला जाता था, क्लियर। तो आंसर इसमें मेनली एग्रीकल्चर जो है इसकी देखने को आपको मिलती थी। इंडियन मुगल पेंटिंग जो है आपकी ओरिजिनेट हुई आपकी मुगल एम्परर के टाइम पे। कौन से मुगल एम्परर टाइम पे जो है मुगल पेंटिंग स्टार्ट हुई, तो वो स्टार्ट हुई थी आपकी हुमायूं के टाइम पे। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। हुमायूं के टाइम पे दो आपके जो है मेन पेंटर थे, that is that is Mir Sayyid Ali, Mir Sayyid Ali and Abdus Samad.
अब्दुल समद। क्लियर। तो these were the main painters जो यहाँ पे देखने को आपको मिलते थे। अकबर के टाइम पे भी जो है बहुत सारी पेंटिंग, जैसे जब आपकी आ, सारी चीज़ें चेंज होने लगी थी, जैसे रज़मनामा, महाभारत को चेंज किया गया था, रा, जो आपकी रामायण को चेंज किया गया था पर्शियन लैंग्वेज के अंदर, उस टाइम पे जो है वॉल्स के ऊपर जो है सारी चीज़ें बनाई गई थी। जहांगीर के टाइम पे तो पीक के ऊपर पहुँच चुकी थी, क्योंकि जहांगीर खुद एक पेंटर किंग है। क्लियर, याद रखिए। शाहजहां के टाइम को बोलते हैं golden age of Mughal architecture, क्योंकि इन्होंने बहुत सारी बिल्डिंगें वगैरह बनाई हैं। तो आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। हुमायूं की बात करें, हुमायूं नामा किसने लिखा था? गुलबदन बेगम ने लिखा था। सबसे पहले जो है रॉल्फ फिच नाम का जो है यूरोपियन इंडिया के अंदर आया था, किसके टाइम पे? अकबर के टाइम पे। और जो है परमिशन सूरत में फैक्ट्री लगाने के लिए जहांगीर से मिली थी, किसको मिली थी? थॉमस रॉय को मिली थी। लेकिन फैक्ट्री लगाने के लिए पहले कौन आया था अंग्रेज? विलियम हॉकिन आया था परमिशन लेने के लिए। विलियम हॉकिन को इसने अपने दरबार में ही रख लिया था जहांगीर ने, और विलियम हॉकिन को टाइटल दिया दिया इंग्लिश खान का टाइटल भी दिया था। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, Humayun is the correct answer. Holy book बताइए सिख रिलीजन की कौन सी आती है? सिख रिलीजन की होली बुक इनमें से कौन सी है? वो है गुरु ग्रंथ साहिब। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। भगवत गीता आपके जो है that is the part of the Mahabharata, और गुरुमुखी आपकी लैंग्वेज है और स्क्रिप्ट है, एक्चुअली स्क्रिप्ट है, ये पंजाबी लैंग्वेज की स्क्रिप्ट है। गुरुमुखी जो है जो सेकंड सिख गुरु हैं अंगद देव जी, अंगद देव जी ने जो है ये बताया था, अंगद देव जी ने ये बताई थी। क्लियर, आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। गुरु ग्रंथ साहिब में दस गुरुओं की जो है बानी लिखी हुई है, दस चीज़ों, दस, दस गुरुओं की चीज़ें सारी यहाँ पे लिखी हुई है। और अभी जो गुरु हैं सिख धर्म के वो गुरु ग्रंथ साहिब हैं। पाब्लो पिकासो जो है ये फेमस पेंटर हैं, ये कहाँ के फेमस पेंटर हैं? That is Pablo Picasso, ये स्पेनिश, स्पेनिश हैं। Clear, Spanish painter, sculptor, poet वगैरह देखने को आपको मिलते हैं ये। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं जो बहुत बार पेपर में आता है, Leonardo da Vinci, Leonardo da Vinci ये भी बहुत बड़े फेमस आपके जो हैं पेंटर हैं, ये इटली से बिलोंग करते हैं और इनकी दो बहुत सारी फेमस पेंटिंग है, that is Mona Lisa and Last Supper, Last Supper. ठीक है, तो this is very important part. तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है? डी ऑप्शन बनेगा correct answer, Spanish is the correct one. So guys ये थे आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। बाकी जो भी अपडेट्स होंगे वो आपको टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको मिलेंगे dr vipan goyal के नाम से। इंस्टाग्राम और फेसबुक के ऊपर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, the one is a ten thousand M C Q course, ऐसे ही हमारा जी एस कोर्स आता है। टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स के अंदर आप जो है चैप्टर वाइज टॉपिक वाइज जो है हम यहाँ पे एमसीक्यू डिस्कस करते हैं डिटेल में। यहाँ पे chapter wise topic wise MCQ तो है ही है, प्लस यहाँ पे आपके जो है डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम को फोकस करके SSC, railway, defence exam, state PCI, UPSC के लिए भी क्वेश्चन तैयार किए गए हैं। इसमें कोड लगाना है आपको विपन फिफ्टीन, आपको कोड लगाएंगे तो आपको डिस्काउंट मिलेगा। सोलह जून तक ये वैलिड है।
जीएस कोर्स जो है हमारा पूरा का पूरा जो है थियरी कोर्स है, क्लियर, और इसके अंदर हमने टॉपिक समझे हुए हैं। ये कूपन कोड आप लगाएंगे, डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। अब आप इन कोर्सेज़ को परचेज़ कहाँ से कर सकते हैं? दो जगह से, study iq ऐप के ऊपर या हमारी वेबसाइट के ऊपर study I Q dot com. जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा यहाँ पे होम पेज, यहाँ पे आपको दिखेगा best selling courses, view all का बटन। इस व्यू ऑल के बटन को दबाना, जैसे आप दबाएंगे टेन थाउजेंड एम सी कोर्स आपको तीसरे नंबर पे दिखेगा, जी एस कोर्स आपको चौथे नंबर के ऊपर दिखेगा। जो भी आपको कोर्सेज अच्छे लगते हैं परचेज करें, प्रिपरेशन को आगे बढ़ाएं। और अगर आप UP, Bihar PCS, UP PCS की तैयारी कर रहे हैं तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा टेन थाउजेंड एम सी कोर्स आप परचेज करें, इसको प्रिपरेशन से आगे लेके जाएं बहुत ज़्यादा, ठीक है। So thank you so much guys, all the very best, good luck, take care.